दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का डी आर एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, DSSSB के द्वारा एक इंपॉर्टेंट नोटिस है वो जारी किया गया है अभी थोड़ी देर पहले ही। यहाँ पे डेट भी मेंशन की गई है उनतीस सात दो हज़ार इक्कीस, अभी भी थोड़ी देर पहले ही ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड किया गया है। नोटिस नंबर है ग्यारह निन्यानवे, पोस्ट है लोअर डिवीजन क्लर्क की, पोस्ट कोड इक्यावन बटा तेरह in municipal corporation of Delhi. देखिए क्या इस नोटिस में दिया गया है वो मैं आपको यहाँ पे डिटेल से बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि DSSSB से जुड़ी हुई जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं, इन्फॉर्मेशन है, वो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। देखिए आपको पता है कि जो lower division clerk post code इक्यावन बटा तेरह का रिजल्ट जारी हो चुका था, तो अब जो ई डोजर है वो फिल किए जा रहे थे और फर्स्ट रिकॉल अपॉर्चुनिटी दी गई है, यानी दोबारा से कुछ कैंडिडेट्स हैं जिनको बुलाया गया है ई डोजर फिल करने के लिए। यानी रिमार्क्स में यहाँ पे बताया गया है जिन कैंडिडेट्स ने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे और उनमें कोई कमी रह गई, यानी कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं वो दोबारा से अपलोड करने हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे रिमार्क्स में जो रीज़न है वो बताया गया है कि क्या-क्या जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको फिल करने हैं, यानी अपलोड करने हैं ऑफिशियल प्रोफाइल पे जा करके। यहाँ पे देखिए अनरिजर्व कैटेगरी के आठ कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पे ई डोजर के लिए बताया गया है। यहाँ पे इनके tier first and tier second के रोल नंबर है वो दिए गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनका रोल नंबर यहाँ पे मेंशन किया गया है और रिमार्क्स में जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो बताए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे एससी कैटेगरी के रोल नंबर दिए गए हैं, जो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, दो रोल नंबर हैं यहाँ पे। और उसके बाद है एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके रोल नंबर। उसके बाद पीएचओएच का एक कैंडिडेट है, उसका रोल नंबर यहाँ पे मेंशन किया गया है। और जो ये कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ये डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं ऑफिशियल प्रोफाइल पे, तो ये लिंक एक्टिवेट कब तक हो जाएंगे, यानी कब आप अपना जो ई डोजर है वो फिल कर पाएंगे। तो देखिए तीस सात दो हज़ार इक्कीस से लेकर के आठ अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक, यानी तीस जुलाई से लेकर, यानी कल से, कल से लेकर के और आठ अगस्त तक आप अपना जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड कर सकते हैं अपनी अपनी प्रोफाइल पे जा करके, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट नोटिस है जो जारी किया था आज के दिन, अभी थोड़ी देर पहले। और आगे की जितनी भी DSSSB से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेशन इन्फॉर्मेशन के साथ बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.